Sahaj Marg के सभी अभ्यासियों को प्रणाम। आज जो संदेश हम आपके लिए लेकर आए हैं वह संत कस्तूरी ने 31 मार्च 1998 में विजयवाड़ा में दिया था और इस संदेश के माध्यम से संत कस्तूरी हमें बता रही हैं कि जीवन और मृत्यु की आवश्यकता मनुष्य को क्यों है। हम सब जानते हैं जीवन जन्म के उपरांत आरंभ होता है और हर शरीर की मृत्यु निश्चित है। तो संत कस्तूरी इस संदेश के माध्यम से अभ्यासियों को यही बता रही हैं कि हम सबको जानना चाहिए कि हमें ये जीवन क्यों मिला है और किस प्रकार से हम इस पुनर्जन्म के चक्कर से बाहर निकलकर हमारी इस मृत्यु को अंतिम मृत्यु बना लें। तो संत कस्तूरी जो बता रही हैं वो इस प्रकार से है, सच कहा जाए तो यह स्वाभाविक और आवश्यक है कि हम जानें कि जीवन और मृत्यु का वास्तविक अभिप्राय क्या है। क्या यह केवल खाओ पियो और मौज करो है, जैसा कि साधारणतः समझा जाता है? मैं कहती हूं ऐसा बिल्कुल नहीं है। वास्तव में इसका लक्ष्य इससे ऊंचा है। श्री Ram Chandra मिशन के अभ्यासी होने के नाते हम सभी जानते हैं कि श्री Babuji Maharaj ने हमारे जीवन का उच्चतम लक्ष्य अनंत का साक्षात्कार निर्धारित किया है और मृत्यु का मतलब है पुनर्जन्म से मुक्ति अथवा सदा के लिए मृत्यु के बंधन से मुक्त होना। तो संत कस्तूरी यहाँ पर हमें बता रही हैं कि मनुष्य का जीवन केवल खाओ पियो और मौज करो नहीं है, इसका जो लक्ष्य है वह इससे अधिक है और वह है अनंत का साक्षात्कार, जो Babuji Maharaj ने हम सब अभ्यासियों को दिया है। उसके बाद संत कस्तूरी बताती हैं, हम इस सत्य को भी जानते हैं कि जीवन की घटनाएं, जन्म और मृत्यु केवल हमारे भौतिक शरीर से संबंधित है, जिसका अर्थ है कि यह पांच नाशवान भौतिक तत्वों से जुड़ी है। हमारा भौतिक शरीर हमारा वास्तविक रूप नहीं है। सहज मार्ग में आने से पूर्व हम सब भी केवल यही जानते थे कि ये जो शरीर है यही हमारा जीवन। और संत कस्तूरी हमें यहाँ पर बता रही हैं, ये जो हमारा भौतिक शरीर है ये तो जन्म और मृत्यु है, लेकिन जो हमारा वास्तविक शरीर है जिसका अंत नहीं होता और वह बार-बार जन्म लेता है और मृत्यु होती है। किंतु हमने सहज मार्ग अपनाया है और Babuji Maharaj ने हमें वो पद्धति दी है जिसके माध्यम से हम इसी जीवन को अपना अंतिम जीवन कर सकते हैं।
श्री Babuji Maharaj प्रायः कहते हैं, अभ्यासी लोग मुझे देखने आते हैं किंतु मुझे वास्तविक रूप में देखे बिना ही चले जाते हैं। यहाँ पर संत कस्तूरी क्या बताना चाहती है? बाबूजी संत कस्तूरी को बताया करते थे कि लोग मुझे देखने आते हैं लेकिन मेरे शरीर को देखकर लौट जाते हैं। इसका यह अर्थ हुआ कि वह नहीं जानते थे कि इस शरीर के पीछे वो भूमा की शक्ति है जो अवतरित हुई है हम सबको जगाने के लिए। तो लोग बाबूजी के पास जाते थे और केवल उनका भौतिक शरीर देखकर लौट जाते थे। उनके कहने का अभिप्राय यह है कि अंतिम सत्य जो हमें देखना है और साक्षात्कार करना है वह भौतिक शरीर से परे है। ये भौतिक शरीर तो चेतना धारण करती है केवल मोक्ष प्राप्ति के लिए, इसलिए इस शरीर पर ध्यान न देकर हमें उस चेतना को जानना है जिसका हम साक्षात्कार करें, उसके उपरांत ईश्वर साक्षात्कार और अंत में भूमा का साक्षात्कार करें। उसके बाद संत कस्तूरी बताती हैं, श्री Babuji Maharaj के अनुसार मानव प्राणी की वास्तविकता सांसारिक संस्कारों के अनेक आवरणों से ढकी है। हमारा जो वास्तविक शरीर है जिसको हम चेतना कहते हैं, वह तो सांसारिक संस्कारों के आवरणों से ढकी हुई है। तो जो हमने भौतिक जगत में संस्कार अपने वास्तविक शरीर पे ओढ़ लिए हैं, वह हमारी वास्तविकता को छुपाए रखती है। Shri Ram Chandra मिशन के अंतर्गत बताई गई साधना में निष्ठापूर्वक और ईमानदारी के साथ ध्यान के अभ्यास द्वारा ये सारे आवरण धीरे-धीरे हट जाते हैं। यहाँ पर संत कस्तूरी बता रही हैं कि कोई भी अभ्यासी जो सहज मार्ग पद्धति है, अगर उसका पालन निष्ठापूर्वक और ईमानदारी से करता है तो उस साधना में ही धीरे-धीरे ये जो हमारे भौतिक संस्कारों के आवरण हमारे वास्तविक शरीर के ऊपर चढ़े हैं, ये हटना आरंभ हो जाते हैं और हमारे हृदय को उनके निकट होने का अनुभव मिलने लगता है। तो किनके, किनके निकट होने का अनुभव मिलता है? वो जो चेतना है वो ईश्वर का अंश है और ईश्वर भूमा का अंश है। जब हमें सहज मार्ग पद्धति में लाया जाता है तो बाबूजी का सूक्ष्म शरीर हमारे हृदय में उपस्थित हो जाता है और जो हमारा वास्तविक शरीर है वह भी हमारे हृदय में रहता है। तो जब ये भौतिक आवरण उसके ऊपर से हटना आरंभ हो जाते हैं तो बाबूजी की उपस्थिति हमें अपने हृदय में महसूस होती है। इसके फलस्वरूप उनकी याद में हमारी तलीनता धीरे-धीरे गहरी हो जाती है और अंत में श्री Babuji Maharaj में हम लय हो जाते हैं।
हम सब अभ्यासियों का उच्चतम लक्ष्य है अनंत का साक्षात्कार। और अनंत कौन है? भूमा। और बाबूजी कौन है? भूमा की शक्ति के साथ अवतरित हुई विशिष्ट विभूति। तो जब हम अपनी यात्रा में आगे बढ़ते हैं तो अंत में हम बाबूजी में लय हो जाते हैं, अर्थात हम अनंत का साक्षात्कार कर लेते हैं। उसके बाद संत कस्तूरी कहती हैं, अभ्यासियों को अपने दिव्य संकल्प के भीतर रखकर वे उन्हें अंतिम सत्य तक ले जाते हैं। इस अंतिम सत्य तक वे कैसे ले जाते हैं, और वह भी प्रत्येक स्तर की सूक्ष्म दशा का अनुभव कराते हुए, जो कि मैंने अनुभव किया है वो सब अनंत यात्रा के पांचों भाग में उल्लिखित है। संक्षेप में, यदि साधना में हम अपने हृदय को इस प्रकार लय कर लें कि हमारा भौतिक आवरण घुल जाए, तब हमारी मृत्यु अमृतत्व को प्राप्त कर लेती है। यह स्व को भूलने की उच्चतम दशा है। अब यहाँ पर संत कस्तूरी क्या बताना चाहती? संत कस्तूरी यहाँ पे बता रहे हैं कि बाबूजी किस प्रकार अपने दिव्य संकल्प में लेकर हमें अंतिम सत्य का साक्षात्कार करते। अंतिम सत्य क्या है? केंद्रीय क्षेत्र। और केंद्रीय क्षेत्र किसका क्षेत्र है? भूमा का। और बाबूजी कौन है? भूमा की शक्ति लेकर जो अवतरित विशिष्ट विभूति है वो है। तो बाबूजी हम सब अभ्यासियों को अपने संकल्प में लेकर उस अंतिम सत्य तक ले जाते हैं। और केवल ले ही नहीं जाते हैं, उस यात्रा में जितनी सूक्ष्म दशाएं होती हैं उनका अनुभव देते हैं। और संत कस्तूरी बता रही हैं कि अगर ये आपको जानना है तो मेरी जो पांच पुस्तकें हैं अनंत यात्रा की, उसमें आप इन सभी दशाओं को देख सकते हैं जो बाबूजी ने मुझे दिखाई हैं। और अंत में बोला है हमारा भौतिक आवरण घुल जाता है। तो जो हमारा भौतिक आवरण, जो ऊपर का शरीर है, वो एक तरह से घुल जाता है। तब हमारी मृत्यु अमृतत्व को प्राप्त कर लेती है। मृत्यु अमृतत्व को प्राप्त मतलब मृत्यु कब होगी? जब मेरा जन्म होगा। और अगर मैं इसी जीवन में मोक्ष और मुक्ति की प्राप्ति कर लेता हूं तो मेरा जन्म नहीं होगा, तो मृत्यु भी नहीं होगी। ये मृत्यु मेरी अंतिम होगी। तो मृत्यु अमृतत्व को प्राप्त कर लेती है। यह स्व को भूलने की उच्चतम दशा है। स्व को भूलने का मतलब मेरा जो अस्तित्व है वो सोलहवें वृत्त में अर्थात ईश्वरीय क्षेत्र के अंतिम पड़ाव पर समाप्त हो जाता है। तो मेरे अस्तित्व को भूलने का ये पूरा एक प्रोसीजर है। उसके बाद संत कस्तूरी कहती हैं, हम अपने भौतिक अस्तित्व को इस प्रकार भूल जाते हैं कि हमारा मस्तिष्क इसे कभी याद नहीं करता और ना ही इसका प्रभाव अनुभव में आता है।
ये सदा के लिए मृत्यु के बंधन को भी तोड़ देता है और आत्मा स्वतंत्र हो जाती है। यहाँ पर बहन जी क्या बता रही हैं? यहाँ पर बहन जी हमें ये बता रही हैं कि हमारा अस्तित्व जब समाप्त हो जाता है सोलहवें वृत्त में, जो कि ईश्वर का क्षेत्र है, उसके बाद हम जो हैं स्वतंत्र हो जाते हैं और हमारा जो मस्तिष्क है वह सोचना बंद कर देता है। क्योंकि मस्तिष्क कहाँ तक सोचता है? जब मेरे अंदर मेरा अस्तित्व होता है। मेरा अस्तित्व समाप्त हो गया और मैं स्व से मुक्त हो गया तो मैं एक तरह से स्वतंत्र हो गया। और स्वतंत्र होने का अर्थ है कि मैं अब केंद्रीय क्षेत्र में विचरने के लिए तैयार हो गया हूँ। आप सब जानते हैं, हमने अपने वीडियो के माध्यम से बताया है कि जब हम ईश्वरीय क्षेत्र पार करते हैं तो हमारा स्व, हमारा अस्तित्व घुल जाता है और समाप्त हो जाता है। और बाबूजी हमें शून्य की दशा देकर वहां से बाहर निकालकर सत्य पद पे बिठा देते हैं और उसके उपरांत हमें केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश देते हैं, जो कि भूमा का हृदय है। और उसके बाद कहते हैं, श्री Babuji Maharaj ने हमेशा अभ्यासियों को इस बात पर जोर देने को कहा है कि वे ध्यान में गहरी तलीनता और तीव्र तड़प पैदा करें ताकि भूलने की दशा प्राप्त हो सके। संत कबीर ने भी कहा है कि ऐसा जीवन जियो कि मृत्यु बार बार ना आए। तो यहाँ पर संत कस्तूरी क्या संदेश दे रही है? संत कस्तूरी कह रही हैं कि आपने सहज मार्ग को अपनाया है तो अपने हृदय में वो तीव्र तड़प पैदा करो कि मुझे भूमा का साक्षात्कार करना है। और वही तड़प हमारी मदद करती है हमें आगे ले जाने में। और यहाँ पर संत कबीर का भी उदाहरण दिया गया है, ऐसा जीवन जियो कि मृत्यु बार बार ना आए। ये जो शरीर है, इस शरीर की जो मृत्यु होनी है, यह मेरी अंतिम मृत्यु हो, क्योंकि मैं जीवित रहते ही अपने संस्कारों को समाप्त कर लूँगा और मैं कोई भी नया शरीर धारण नहीं करूँगा, तो फिर मृत्यु का सवाल ही नहीं उठता। उसके बाद संत कस्तूरी कहती हैं, मुझे आज भी याद है कि मेरे श्री Babuji Maharaj ने मेरे लिए ऐसा क्या किया कि जब मैं अपने भौतिक शरीर को देखती हूँ तो ऐसा लगता है कि यह कोई अस्थि पंजर चल रहा है जिसके साथ मेरा कोई संबंध नहीं। यहाँ पर बाबूजी बता रहे हैं कि भौतिक शरीर और वास्तविक शरीर दोनों अलग हैं। चेतना भौतिक शरीर को धारण करती है और उस भौतिक शरीर से अपने संस्कारों का भोग करती है। जब आपके संस्कार समाप्त हो जाते हैं तो आपका वास्तविक शरीर आपके भौतिक शरीर से अलग हो जाता है और जो ये जो शरीर है ये हमें अस्थि पंजर लगने लगता है और वास्तविक शरीर उसके अंदर कैद होता है। मैंने यह भी लिखा, जब कोई मुझे कस्तूरी कहकर बुलाता है, मैं नहीं जानती कि हाँ कौन कहता है, मुझे इसका कुछ भी ज्ञान नहीं रहता। यह भूलने की दशा वास्तव में एक संकेत है कि हम मूल अहम शून्य दशा में रूपांतरित हो गए हैं।
तो यहाँ पर संत कस्तूरी कहती हैं कि जब आपका भौतिक शरीर और वास्तविक शरीर अलग हो जाते हैं तो जो आपका वास्तविक शरीर है वह बाबूजी के हृदय में निवास करता है, और जब भौतिक शरीर को कोई आवाज़ देता है तो जो जवाब आता है वो मैं नहीं जानती कि कौन देता है, क्योंकि एक जगह पे संत कस्तूरी ने लिखा है, जब हमारा मन बाबूजी के मन में रहना आरंभ कर देता है तो वहीं से सब कुछ संचालित होता है। हमारी भौतिक गतिविधियां स्वतः चलती रहती हैं और हमें ये एहसास भी नहीं होता कि हम कोई भौतिक कार्य कर रहे हैं। इससे होता क्या है? इससे हमारे ऊपर नए संस्कार नहीं बनते और हम बाबूजी की भक्ति में तलीनता से, तड़प से डूबे रहते हैं। उसके बाद लिखते हैं, ऐसी दशा में मृत्यु की समस्या कभी नहीं आती और समस्या का समाधान हो जाता है। जब आपका जन्म नहीं होगा तो आपकी मृत्यु नहीं होगी और समस्या का समाधान हो जाता है। समस्या क्या है? मुझे अपने घर वापस लौटना है और मेरा घर कहाँ है? केंद्रीय क्षेत्र में, जहाँ से मैं आया हूँ। तो जो मेरी घर वापसी है वो समस्या भी अब समाप्त हो जाती है। उसके बाद श्री Babuji Maharaj जीवन का वास्तविक अभिप्राय बताना आरंभ करते हैं, अर्थात जीवन से स्वतंत्रता। जीवन से स्वतंत्रता का अर्थ है कि आपने ईश्वरीय क्षेत्र पार कर लिया और इस जीवन के उपरांत आप दोबारा इस सृष्टि में नहीं आएंगे और आपकी जो चेतना है वह केंद्रीय क्षेत्र में विचरना आरंभ कर देगी। और कब तक विचरेगी? जब तक कि इस सृष्टि की महाप्रलय ना हो जाए। उनके अनुसार जीवन से स्वतंत्रता का अर्थ है कि हम लोग अपने मूल निवास स्थान जहां से हम आए हैं लौट जाएं। और हमारा मूल निवास स्थान क्या है? अल्टीमेट, जो केंद्र है। उसके बाद संत कस्तूरी बताती हैं, जीवन का यह रहस्य खुलने लगता है और उसके लिए हमारे सामने मार्ग भी बन जाता है। यह वास्तविकता समर्पण की दशा का प्रारंभ है। श्री Babuji Maharaj का कथन है कि समर्पण किया नहीं जाता, यह स्वतः होता है। इसके बाद जो भी दशा अनुभव में आती है प्राकृतिक रूप में आती है, अर्थात समर्पण में समर्पित होने लगती है, क्योंकि जीवन की दिव्य दशा में जो कुछ होता है सब प्राकृतिक होता है। तो यहाँ पर संत कस्तूरी बताती हैं कि जब आप यात्रा करते करते आगे पहुँचते हैं तो आप पूर्ण रूप से बाबूजी को समर्पित हो जाते हैं और उसके उपरांत जो भी दशाएं आपको आती हैं उसका आपको अनुभव नहीं होता। क्यों? क्योंकि वह प्राकृतिक हैं और अनुभव कौन करता है? मेरा स्व। और स्व जो है वो ईश्वरीय क्षेत्र में समाप्त हो जाता है और जीवन की दिव्य दशा में जो कुछ होता है वह प्राकृतिक होता है। अब जो कुछ भी होगा वो नेचुरली आपके अंदर होगा और आपके ऊपर कोई भी भौतिक आवरण नहीं चढ़ेगा। उसके बाद संत कस्तूरी कहती हैं, आज भी मुझे याद है।
कि मैंने श्री Babuji Maharaj को लिखा था कि ऐसा लगता है मेरे अहम के सभी आवरण हट गए हैं और मैं ईश्वर का रूप हो गई हूँ। इस पंक्ति पर आप ध्यान दीजिए। हम सब जानते हैं सहज मार्ग यात्रा अहम से अस्तित्व की यात्रा है और अहम जो है सोलह वृत्तों में परिभाषित किया गया है और ये जो सोलह वृत्त हैं ये समाप्त होते हैं ईश्वरीय क्षेत्र में। तो जो आप ईश्वरीय क्षेत्र तक सोलह वृत्त समाप्त कर लेते हैं तो आप ईश्वरीय क्षेत्र को छोड़ते हैं। तो बाबूजी क्या करते हैं, आपको ईश्वर का साक्षात्कार कराकर, ईश्वर में लय कराकर, अर्थात एक डुबकी दिलाकर आपको वहां से निकाल कर सत्य पद पर बिठा देते हैं। तो वही संत कस्तूरी कह रही हैं, आज भी मुझे याद आता है कि मैंने श्री Babuji Maharaj को लिखा था कि ऐसा लगता है कि मेरे अहम के सभी आवरण हट गए हैं। तो अहम के सोलह वृत्त हैं, सोलह आवरण हैं, और मैं ईश्वर का रूप हो गई और ईश्वरीय क्षेत्र में वो लय हो गई। मुझे अनुभव हुआ कि यह उच्चतम दशा जो मुझे मिली है स्वयं ही श्री Babuji Maharaj में लय हो गई और मैं भौंचक खड़ी रही। आपको हमने अपनी ग्रंथियों वाले वीडियो में बताया था कि अंत में जब सायुज्यता की दशा आती है तो आपने जो भी अनुभव किया है वह भी लय हो जाता है। तो ये जो ईश्वर में लय होने की दशा आई थी ये भी अंत में बाबूजी में ही लय हो जाती है। अर्थात जब हम केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश करते हैं तो जितने भी अनुभव हमारी दशाएं के हैं वह सारे सायुज्यता की दशा में आके हम भूल जाते हैं। और उसके उपरांत संत कस्तूरी कहती हैं, सच कहा जाए तो वास्तविकता यह है कि आध्यात्मिक इतिहास में ऐसा कुछ नहीं है कि इस उच्चतम स्तर को कोई कैसे प्राप्त कर सकता है, अर्थात अपने मूल अनंत को। यह इस बात का संकेत है कि सृष्टि के उदयकाल से आज तक इस स्तर तक कोई नहीं पहुंच सका। और संत कस्तूरी बता रही हैं कि आध्यात्मिक इतिहास में ऐसा कोई भी हमें उल्लेख नहीं मिलता जिसमें अनंत के साक्षात्कार की बात की गई हो। और संत कबीर ने ईश्वर साक्षात्कार करने के बाद केवल इतना कहा, हद अनहद के बीच में रहा कबीरा सोए। संत कबीर जो हैं वो ईश्वरीय क्षेत्र के अंतिम छोर तक पहुंच गए थे, क्योंकि केंद्रीय क्षेत्र ईश्वरीय क्षेत्र के बाद आरंभ होता है। तो कबीर जी ने कहा कि हद अनहद के बीच में रहा कबीरा सोए। इसके आगे उनको नहीं पता था कि मुझे कहाँ जाना है। और केवल बाबूजी के आने के बाद ही हम अभ्यासियों को, इस समाज को ये पता लगा है कि ईश्वर के आगे भी एक और क्षेत्र है जिसको कि भूमा का क्षेत्र कहते हैं। अपने भजनों में उन्होंने कहा है कि दैवी अनुभव में उन्होंने केवल ईश्वर साक्षात्कार का ही वर्णन किया है।
तो जो व्यक्ति जहाँ तक पहुँचा है वो वहीं तक का उल्लेख कर सकता है। इसलिए संत कबीर ने केवल ईश्वर साक्षात्कार की ही बातें करी हैं। उसके बाद संत कस्तूरी कहती हैं, सहज मार्ग साधना के अभ्यास के द्वारा जब मैंने ईश्वर साक्षात्कार का दैवी अनुभव पाया, श्री Babuji Maharaj ने मुझे ईश्वरीय शक्ति में एक डुबकी दी और मुझे सत्य पद पर बैठा दिया तथा दैवी चेतना हमें जागृत कर दी। आप सब जानते हैं कि जब सोलहवें वृत्त में हम आते हैं, जो कि अंतिम छोर है ईश्वरीय क्षेत्र का, तो हम शून्य की दशा में पहुंच जाते हैं। तो बाबूजी क्या करते हैं, हमें उस क्षेत्र में एक डुबकी लगाकर उस ईश्वरीय क्षेत्र से बाहर निकाल कर रख देते हैं। और जब हमें ईश्वरीय क्षेत्र से बाहर निकालते हैं, उस क्षेत्र को हम बोलते हैं सत्यपद। केंद्रीय क्षेत्र और ईश्वरीय क्षेत्र के बीच की जो जगह है उसको कहा जाता है सत्यपद, और जो वहां पे पहुंचता है उसको कहा जाता है पार्षद। और ये एक तरह से केंद्रीय क्षेत्र का द्वार भी है। तो बाबूजी ही हमें शून्य की दशा देकर वहां से आगे निकालते हैं। तभी हमने पार्षद की दशा में अपने आप को डूबे रहने का अनुभव पाया और केंद्रीय क्षेत्र के द्वार पर एक द्वारपाल की तरह खड़ा कर दिया। ईश्वरीय क्षेत्र पार करने के एकदम बाद ही हमें केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश नहीं मिलता है। पहले हमें सत्य पद पर बिठाया जाता है और हमें पार्षद की दशा दी जाती है। फिर बाबूजी उस अभ्यासी के अंदर एक दैविक चेतना जागृत करते हैं। दैविक चेतना जागृत करने के बाद ही आप केंद्रीय दशाओं का अनुभव कर सकते हैं। तो संत कस्तूरी को केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश देने से पहले उनके अंदर वो दैविक चेतना जागृत की गई। और उसके बाद संत कस्तूरी बताती हैं, जब श्री Babuji Maharaj ने मुझे अपने हृदय में ले लिया और मुझे लिखा कि मैं खुश हूं कि तुम केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश कर गई। इस पंक्ति पर भी आप ध्यान दीजिए। जो केंद्रीय क्षेत्र है वो भूमा का क्षेत्र है, और भूमा कौन है? बाबूजी। तो बाबूजी के क्षेत्र में प्रवेश करने का मतलब आ गया कि आप बाबूजी के हृदय में पहुंच गए। यही संत कस्तूरी बता रही हैं, मुझे अपने हृदय में ले लिया। तो हृदय में ले लिया मतलब केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश दे दिया, और मुझे लिखा कि मैं खुश हूं कि तुम केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश कर गई हो। यह मेरे श्री लालाजी साहब की महान कृपा और तुम्हारे प्रति उनके ध्यान का प्रतिफल है कि तुम्हें उसमें प्रवेश करने का आशीर्वाद मिला। बाबूजी की ये सादगी थी कि वह जो भी कार्य करते थे उसका श्रेय लालाजी को दिया करते थे। ये पत्र उन्नीस सौ अट्ठानवे का है और लालाजी ने महासमाधि ली उन्नीस सौ इकतीस में। उसके बाद वह बाबूजी में ही मर्ज हो गए। तो बाबूजी और लालाजी दोनों की चेतना एक ही शरीर में रहा करती थी। तो यहाँ पर बाबूजी बता रहे हैं कि लालाजी का आशीर्वाद तुम्हें प्राप्त हुआ था, वो बाबूजी का ही, लेकिन वो सारा श्रेय अपने गुरु को दिया करते थे। और आप देखेंगे संत कस्तूरी की भी जितनी पुस्तकें हैं, जितने संदेश हैं, जितने गीत हैं, उन्होंने हमेशा सारा श्रेय Babuji Maharaj को दिया है। यह है गुरु के प्रति समर्पण। और उसके बाद लिखा है, उन्होंने पुनः लिखा कि इस क्षेत्र में प्रवेश करने की पूर्व दशा केवल लय अवस्था है। अब ये सबसे बड़ी चीज है, केंद्रीय क्षेत्र में आपको तभी प्रवेश मिलता है जब आपकी लय अवस्था हो जाती है। और लय अवस्था कहाँ तक चलती है? सोलहवें वृत्त। पहले वृत्त से सोलहवें वृत्त तक आपके अहम की लय अवस्था चलती है। तो ये एक तरह की प्री कंडीशन है, जिसको बाबूजी ने लिखा है कि पूर्व दशा केवल लय अवस्था है। अगर आपकी अस्तित्व की पूरी लय अवस्था नहीं हुई है तो आपको केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश नहीं मिलेगा, जिसका वास्तविक अर्थ है कि ना तुम खुद वहां हो और ना खुदाई वहां है। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ना तुम खुद वहां हो। लय अवस्था में सोलहवें वृत्त में आपका अहम समाप्त हो जाता है, इसका मतलब आपका अस्तित्व समाप्त हो गया। और ईश्वर जो है वो ईश्वरीय दशा आपके सोलहवें वृत्त तक रहती है ईश्वरीय क्षेत्र में। तो जब हम केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश करते हैं तो ना तो मेरा अस्तित्व होता है, ना वहां पर ईश्वर होता है। तो क्या लिखा है, ना तुम खुद वहां हो और ना खुदाई वहां है। खुदाई का मतलब ईश्वरीय दशा, क्योंकि वो भूमा का क्षेत्र है। उसके बाद लिखा है, इसे बताने की आवश्यकता नहीं है कि यह अनुपम दिव्य दशा का आशीर्वाद हमें केवल श्री Babuji Maharaj द्वारा ही मिलता है। यहाँ पर संत कस्तूरी बता रही हैं कि बाबूजी कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, बाबूजी भूमा की शक्ति लेकर अवतरित हुए हैं और उन्हीं की प्राण आहुति से हम उन्हीं का साक्षात्कार करते हैं, अर्थात अनंत का साक्षात्कार करते हैं। और वो ही हमें अपने संकल्प में लेकर केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश देकर अपने में लय अवस्था देते हैं, जिसको कि भूमा का साक्षात्कार कहते हैं। वे हमारे अहम दूर कर देते हैं और अपने में लय अवस्था तथा अनंत के साक्षात्कार का आशीर्वाद देते हैं। उन्होंने मुझे लिखा है, यहाँ जीवन के मतलब का समाधान हो जाता है। अब जीवन का मतलब, जैसा कि हमारा शीर्षक ही है, जीवन और मृत्यु की आवश्यकता। हमें जीवन क्यों प्राप्त होता है? यह हमें खाने पीने और मौज करने के लिए नहीं मिलता। ये जीवन हमें मिलता है मोक्ष और मुक्ति प्राप्त करने के लिए। और सहज मार्ग के अभ्यासी होने के नाते हमारा लक्ष्य उससे भी ऊपर है, और वह है भूमा का साक्षात्कार, अपनी घर वापसी, उस केंद्र में लौट जाना जहां से हम आए हैं। और इसमें हमारी मदद करती है भूमा की शक्ति, जो कि हैं Babuji Maharaj. अगर Babuji Maharaj को हम पूर्ण रूप से समर्पित हो जाएं और उनके सतत स्मरण में रहना आरंभ कर दें तो हमारी प्रगति दोगुनी हो जाती है। और उसके बाद श्री Babuji Maharaj अपने उदार प्रेम के साथ आज भी आप लोगों को अपनी गोद में ले लेने को आतुर हैं।
बाबूजी आज भी प्रकृति के कण कण में मौजूद हैं। इसका संकेत संत कस्तूरी हर बार देती थी। और संत कस्तूरी ही क्यों देती थी? क्योंकि संत कस्तूरी की दैविक चेतना जब जागृत की गई और उन्हें केंद्रीय क्षेत्र में प्रवेश दिया गया, तब उन्होंने देखा कि उस भूमा के स्थान पर बाबूजी ही मौजूद हैं। संत कस्तूरी के अलावा किसी अभ्यासी ने ये नहीं बताया कि बाबूजी ही भूमा की शक्ति लेकर अवतरित हुए हैं, क्योंकि अन्य अभ्यासियों की दिव्य चेतना जागृत नहीं की जाती, क्योंकि संत कस्तूरी के माध्यम से इस पूरी पद्धति को आने वाले अभ्यासियों के सामने प्रस्तुत करना था कि जब भी वह अभ्यासी सहज मार्ग का अभ्यास करें तो इन दशाओं का जब वह अनुभव करें तो समझ जाएं कि वे कहाँ पर हैं। और उसके अंत में लिखा है, श्री Babuji Maharaj से इस अनुपम युग का लाभ आप सब उठाएं ताकि जीवन और मृत्यु की समस्या का समाधान हो जाए। तो यहाँ पर संत कस्तूरी ने अपनी बात समाप्त की कि जीवन क्या है, मृत्यु क्या है। जीवन जन्म के बाद शुरू होता है और मृत्यु इस शरीर के अंत के बाद। जीवन का उच्चतम लक्ष्य क्या है? भूमा का साक्षात्कार। और हम भाग्यशाली हैं कि हमें सहज मार्ग पद्धति मिली है, जिसका पालन करके और बाबूजी की प्राण आहुति शक्ति प्राप्त करके हम उस उच्चतम लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। और यही बाबूजी का संकल्प भी है। और बाबूजी आज भी अपने संकल्प को पूरा करने के लिए प्रकृति के कण कण में मौजूद हैं। आप अभ्यासी जब भी बाबूजी का स्मरण करते हैं, बाबूजी की प्राण आहुति स्वतः आपके अंदर प्रवेश करने लग जाती है। और अगर आप उस स्थिति में आ जाते हैं जब आप बाबूजी के सतत स्मरण में डूबे रहते हैं, तो प्राण आहुति का प्रवाह आपको निरंतर मिलता रहता है और आपकी यात्रा में गति आ जाती है। बाबूजी भी खुश हो जाते हैं कि कोई अभ्यासी तैयार हुआ है जिसे मैंने अपने संकल्प के माध्यम से भूमा का साक्षात्कार कराना है, अर्थात अनंत का साक्षात्कार कराना है।